Namskar dosto main mandeep sharma आपका टेक में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस Video में मैं आपको btane wala hu कि आप किस तरह से अपने Gmail account को अपने telegram account से attach कर सकते हैं। यानी दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि आपके Gmail account पर जितने भी मैसेज आए वो आपके Telegram account पर भी आने चाहिए, तो दोस्तों आप किस तरह से ऐसा कर सकते हैं, आज की इस Video में मैं आपको यही btane wala hu. तो इसके बारे में अधिक जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ इस Video के अंत तक। तो दोस्तों हम किस तरह से अपने Gmail account को अपने Telegram account से attach कर सकते हैं, यह जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं आपसे हमेशा की तरह एक बात जरूर कहना चाहूँगा, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई Video अपलोड हो तो उस Video की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देर न करते हुए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि हम किस तरह से अपने Gmail account को अपने Telegram account से attach कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको आ जाना है अपने Telegram में। दोस्तों Telegram में आने के बाद आपको यहाँ पर ये देखिए सर्च बॉक्स पर क्लिक करना है। दोस्तों सर्च बॉक्स पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है Gmail bot. दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर Gmail bot डालेंगे तो ये देखिए यहाँ पर जो सबसे पहला बॉट आएगा Gmail bot का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का मैसेज आएगा जिसमें दोस्तों आपको क्या करना है, आपको ऑथोराइज मी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों इस ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस तरह का लिंक आएगा, आपको इस पर यहाँ पर ओपन पर क्लिक कर देना है। ये देखिए दोस्तों ओपन पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों ओपन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी Gmail आईडी डालनी है, जिस Gmail आईडी के मैसेज आप अपने Telegram account पर पाना चाहते हो। तो दोस्तों यहाँ पर अपनी Gmail आईडी आपको डाल देनी है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना है, जो आपकी Gmail आईडी का पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। दोस्तों पासवर्ड डालने के बाद आपको फिर से नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके इस बोट को आपकी Gmail आईडी की अथॉरिटी मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आकर अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों अब अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप आ जाएंगे अपने Telegram account में। दोस्तों Telegram account में आने के बाद आपको फिर से स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों जैसे ही आप स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर आपकी जो Gmail आईडी है वो आपके telegram अकाउंट से अटैच हो जाएगी। अब दोस्तों यदि आपके Gmail account पर कोई भी मैसेज आता है तो वह आपके telegram अकाउंट पर भी आएगा। मैं आपको अपनी Gmail आईडी पर मैसेज करके दिखा देता हूं। ये देखिए दोस्तों, जैसे मैं अपनी Gmail आईडी पर यहां पर मैसेज करता हूं दूसरी Gmail आईडी से, तो देखते हैं ये मैसेज हमारे telegram अकाउंट पर भी आता है या फिर नहीं आता है। तो ये देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पर मैसेज भेज देता हूँ और यहाँ पर सब्जेक्ट हम कुछ भी लिख देते हैं और यहाँ पर कुछ भी डालकर, हाँ ये देखिए कुछ भी डाल देते हैं और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सेंड के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर सेंड हो चुका है। अब देखते हैं कि हमारे telegram अकाउंट पर भी ये मैसेज आता है या फिर नहीं आता है। तो ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने अपनी दूसरी Gmail आईडी से अपनी इस Gmail आईडी पर मैसेज किया तो ये मैसेज मेरे telegram अकाउंट पर भी आ चुका है। तो दोस्तों अब जितने भी मैसेज मेरी Gmail आईडी पर आएंगे, जो Gmail आईडी मैंने अपने telegram से अटैच की है, वे मैसेज मेरे telegram अकाउंट में भी आएंगे। तो दोस्तों यदि आप भी अपने telegram अकाउंट से अपनी Gmail आईडी को अटैच करना चाहते हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं। तो दोस्तों यह Video यहीं पर समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह Video पसंद आई होगी। दोस्तों Video पसंद आई हो तो Video को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह Video कैसी लगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।